तो यार ये वीडियो देखने के बाद आपके अंदर इतना कॉन्फिडेंस तो आ ही जाएगा कि कोई स्पोर्ट प्लेयर भी आपको SENSITIVITY बता रहा हो तो आप सीधे उसको बोलोगे
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल।
बेसिकली प्योर नॉलेज देने वाला हूँ सिर्फ। यहाँ पर सबसे पहले चलते हैं कैमरा SENSITIVITY क्या है। कैमरा SENSITIVITY वही है जो हम कैमरा एंगल घुमाते हैं, चाहे वो नो स्कोप हो, किसी भी चीज़ का हो, मतलब कि रेड डॉट का हो, थ्री एक्स हो, फोर एक्स हो, सिर्फ और सिर्फ उनका कैमरा एंगल। तो यहाँ पर मैंने इसको जीरो किया था, आपने देखा बिल्कुल भी कैमरा एंगल नहीं घूम रहा था। वापस हमने उसको बढ़ा दिया, कैमरा एंगल घूम रहा है। सेम चीज़ काम करेगी हमारे स्कोप इन में, मतलब भाई रेड डॉट के साथ अगर कोई स्कोप लगाए, ठीक है, तो यहाँ पर हमने रेड डॉट का जो है कैमरा एंगल देखो पहले अच्छे से घूम रहा है, सिर्फ कैमरा एंगल घूम रहा है, ठीक है, एडीएस पे नहीं। ये देखो अच्छे से घूम रहा है ना। अब हम इसको जीरो करेंगे और आपको एक चीज मैं दिखाऊंगा कि फायर पे काम करेगा लेकिन बिना फायर के काम नहीं करेगा। बिना फायर के नहीं घूम रहा है लेकिन फायर करने पे घूम रहा है। इससे आपको क्या चीज पता चलती है, एडीएस कैमरा एंगल डिफरेंट दो चीजें जो कि बहुत ज्यादा जरूरी है कंट्रोल करना और सही रहना। लोग सिर्फ एडीएस पे फोकस करते हैं, कैमरा SENSITIVITY पे फोकस नहीं करते हैं। अभी यहां पर हमने क्या किया, एडीएस को जीरो कर दिया, कैमरा को सही रखा, तो हमारा जो recoil है वो आउट ऑफ कंट्रोल हो गया। लेकिन जब यार आप चलती बाइक पे स्प्रे दोगे, चलती गाड़ी पे स्प्रे दोगे ना, तो उसके लिए आपको एडीएस तो लगेगा ही लगेगा। लेकिन जब आप ट्रैक कर रहे हो, कोई चीज़ ट्रैक कर रहे हो, मान लो कोई बंदा पीक वीक करने वाला है, वहाँ पर आप एडीएस लेके बैठे हो, तो वहाँ पर आपको कैमरा SENSITIVITY का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बंदा आता है एडीएस पेल के चला जाता है, मतलब एडीएस को सही करके चला जाता है। सिर्फ एडीएस नहीं, आपका कैमरा SENSITIVITY वो जो है आपको समझ में आ गई होगी कि क्या चीज़ है। जब आप फायर करते हो ना, किसी भी स्कोप से, किसी भी चीज़ से आप लाइक कोई भी स्कोप लगाओ, जब आप फायर करोगे तब सिर्फ एडीएस यूज़ होगी, बाकी हर जगह पे कैमरा SENSITIVITY जो है यूज़ होगी। बात करते हैं इसके बारे में ये क्या है, तो ये सिंपली भाई आपका जो आई बटन है ना उसकी SENSITIVITY है, उसको कोई छेड़छाड़ करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा हर एक बंदे को कि भाई ये देखो उसको फुल रखे तो ज़्यादा सही रहता है। मेरा भी फुल है, डिफॉल्ट भी फुल ही रहता है, टीपीपी वाला, कैमरा वाला और एफपीपी वाला जो भी आप चाहे वो डिफॉल्ट रखो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। जायरोस्कोप की अगर बात करें गाइज, प्रीफर करूंगा ऑलवेज ऑन रखो अगर डिवाइस अच्छा है तो, क्योंकि मुझे ये चीज़ पता है कुछ कुछ लो एंड डिवाइस में हमारे भाई लोग खेलते हैं जिसमें यार काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें आती है, जायरो जो उनका उतना स्मूथ नहीं चलता है। और एक चीज़ आप लोगों को बताना चाहूँगा यार, किसी भी सेटिंग ना, किसी की भी सेटिंग डायरेक्ट पेलना मत, वो उससे दिक्कत जाएगी। यहाँ पर मैंने जायरो की जो SENSITIVITY गाइस वो जीरो कर दी थी, बिल्कुल भी कैमरा एंगल नहीं घूम रहा था। मेरा जो मोटिव है इस वीडियो का, बेसिक आपको जो चीज़ें है ना वो क्लियर करना कि कौन सी चीज़ किस काम आती है, तब जाके आपको चीज़ें जो है पता रहेगी। यहाँ पे जायरो का जो कैमरा है वो मैंने भाई अच्छा खासा बढ़ा दिया, तो यहाँ पर आप मूवमेंट देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा फास्ट हो गई हमारी। सेम चीज़ हम करेंगे अब यहाँ पर किसके साथ करते हैं, देखो अपन आ जाते हैं एडीएस के अंदर, ठीक है, ये जायरोस्कोप की एडीएस की सेटिंग है और यहाँ पर मैंने रेड डॉट को जीरो कर दिया है। अब देखो क्या होता है, अब RECOIL जो है पूरा ऊपर जा रहा है, फिर भी यहाँ पर मैं इसको कंट्रोल कर पा रहा हूँ क्योंकि नॉन जायरो मतलब फिंगर से मैं उसको खींचने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन इतना मज़ा नहीं आया, मतलब इतने अच्छे से जो है वो RECOIL कंट्रोल नहीं हुआ। यहाँ पर मैं रेड डॉट का जो SENSITIVITY है थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ और यहाँ पर आप स्प्रे देख सकते हैं काफ़ी सही है। तो आपको याद रखना है जब आपका जो RECOIL है, मतलब आपका आप जो फायर कर रहे हो, बेसिक लैंग्वेज बताओ तो भाई बहुत ऊपर जा रहा है ना, तो SENSITIVITY बढ़ाओ, और अगर नीचे जा रहा है, टारगेट के ऊपर जा रहा है फायर करते वक्त, तो SENSITIVITY को बढ़ाना पड़ेगा, टारगेट के नीचे जा रहा है तो SENSITIVITY को कम करना पड़ेगा। बहुत ज़्यादा SENSITIVITY रहेगी तो आपका जो स्कोप है यार बहुत ज़्यादा लाइक नीचे के साइड डाउन साइड जाएगा, मूव करेगा, बहुत ज़्यादा लेफ्ट राइट मूव करेगा। बहुत ज़्यादा SENSITIVITY भी नहीं रखनी है आपको, आपके हिसाब से रखनी पड़ेगी, डिवाइस के हिसाब से रखनी पड़ेगी, और सिर्फ और सिर्फ डिवाइस के हिसाब से नहीं कि लाइक आपका आपका माइंड क्या चीज़ कैप्चर कर रहा है। क्योंकि अगर आप जायरो खेल रहे हो आपको डिवाइस को थोड़ा सा डाउन साइड टिल्ट करना पड़ेगा, तो आप कितना ज़्यादा टिल्ट करते हो, कितनी ज़्यादा आपको आदत है, उस हिसाब से भी आपको खेलना पड़ेगा। आप किसी की भी SENSITIVITY अगर उठा लोगे ना गाइस तो वो किसी काम की नहीं होगी, क्योंकि भाई आपका मसल माइंड कनेक्शन अलग है, उस बंदे का अलग है, आपकी आदत अलग है, उस बंदे की आदत अलग है। तो जो आपकी आदत के ऊपर, आपके प्रैक्टिस के ऊपर सूट करे ना, वही चीज़ आपको करनी चाहिए। मैं जायरो और नॉन जायरो जो है दोनों चीज़ें खेलता हूँ। जब मन करे, अगर मन करता है भाई कि अपन जायरो खेलते तो जायरो खेल रहा हूँ, या फिर अगर डिवाइस को रख के खेलने का मन है तो भाई नॉन जायरो भी खेल लेता हूँ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो मुझे दोनों चीज़ें चल जाती है। लेकिन हाँ, अगर आप मेरी सेटिंग अगर आप उठाओगे तो डेफिनेटली आपके ऊपर वो काम नहीं करेगी। मान लो मेरे पास 11 प्रो मैक्स है, आपके पास भी 11 प्रो मैक्स है, फिर भी हमारी सेटिंग एक दूसरे के लिए काम नहीं करेगी। ये चीज़ मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि मुझे जिस चीज़ की आदत है कि भाई जब मैं थ्री एक्स यूज़ कर रहा हूँ, ऐसा ऐसा RECOIL कंट्रोल करना है, तो मैं इतना ज़्यादा डिवाइस को टिल्ट करूंगा, इतना ज़्यादा लेफ्ट राइट करूंगा, वो मेरा मसल माइंड कनेक्शन अलग बिल्ड हो चुका है। वो मेरे मेमोरी के अंदर की चीज़ें तो आपके अंदर नहीं जाएगी, डिवाइस तो आ गया है लेकिन अब दिमाग में जो चीज़ें वो नहीं आई ना, जो आदत है वो तो नहीं जाएगी। तो प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट। जो आप SENSITIVITY रख रहे हो, मैं आपको बता रहा हूँ आपकी SENSITIVITY गलत भी है ना, आप सही उसको कर लोगे बिना उसको मतलब उस पर बहुत सही स्प्रे दे दोगे अगर आपको उसकी आदत है तो। किसी बंदे की SENSITIVITY बहुत ज़्यादा है लिटरली, अगर आप यूज़ करोगे तो आपका स्कोप पूरा नीचे जा रहा है, लेकिन वो यूज़ कर रहा है तो बहुत सही जा रहा है स्प्रे। क्यों? क्योंकि उसको आदत है कि कितना ज़्यादा डिवाइस को टिल्ट करना है, कितना ज़्यादा लेफ्ट राइट करना है, कितना ज़्यादा ऊपर नीचे करना है, तो मसल माइंड कनेक्शन उसका बिल्ड हो चुका है। तो यही चीज़ें बहुत ज़्यादा मैटर करती है। बेसिकली तीन चीज़ें आपको समझाना ज़रूरी था। जहां पर आपको कैमरा दिख रहा है वहां पर समझ लो स्कोप इन, ठीक है, कैमरा जहां पे दिख रहा है, अगर रेड डॉट है, फोर एक्स है, थ्री एक्स है, उनकी कैमरा सेटिंग कर रहे हो आप, तो सिर्फ आपने स्कोप इन करके रखा है, फायर नहीं करा है, वो वाली सेटिंग आप चेंज कर रहे हो। जहां पर एडीएस नाम आ गया, सिंपली दिमाग में डाल लो एडीएस मतलब हम जब फायर करेंगे वो वाली SENSITIVITY हम चेंज करेंगे। ये दो चीजें आपके अगर दिमाग में आ गई ना भाई, सब कुछ आ गया आपको, आप खुद ऐसी SENSITIVITY बना लोगे कि लोग आपसे लेंगे आपकी, आई मीन SENSITIVITY की बात कर रहा हूं। तो उम्मीद करता हूं कि जो बेसिक चीजें मुझे आज वीडियो में बतानी थी आपको समझ में आई होगी।